Hello guys, this is Sahil and welcome you all to ChatJEEs YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम लेक्चर थ्री कर रहे हैं। चैप्टर हमारा चल रहा था heat and energy, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ये फॉलोइंग टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे इकोसिस्टम, देन फूड चेन, उसके बाद ENERGY फ्लो और उसका डायग्राम। और एक और चीज़, ENERGY फ्लो का कॉन्सेप्ट हम समझेंगे, बट उसके डायग्राम जो आपका नंबर्स में कैलोरीज के जो नंबर्स है उसका जो डायग्राम है प्रॉपर, उसका स्ट्रक्चर, उसको हम लोग एक, उसके लिए हम लोग एक अलग वीडियो बनाएंगे, ठीक है। और उसके बाद हमारा जो last topic which is thermodynamic laws, और ये किस तरह से कनेक्टेड है इस ENERGY के फ्लो से, ENERGY के फ्लो से हमारा जो थर्मोडायनेमिक लॉज किस तरह से कनेक्टेड है वो चीज़ें भी जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमारा टॉपिक है इकोसिस्टम, उससे स्टार्ट करते हैं। इकोसिस्टम होता क्या है, ठीक है। तो आपने कहीं ना कहीं ये जो पार्ट है ना, ये पता नहीं इस पार्ट को किसने PHYSICS में डाल दिया, बट एक्चुअली में ये ज्योग्राफी में पढ़ाया जाता है, ठीक है। देखिए इकोसिस्टम होता क्या है, हमारे आसपास जो भी एबायोटिक, एबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट होते हैं, ठीक है, बायोटिक कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है। आप बोलोगे ये क्या है, तो एबायोटिक कंपोनेंट का मतलब है जो नेचुरल नहीं है, ठीक है, जो मतलब नेचुरल है बट लिविंग नहीं है, ठीक है। ये हमारे नॉन लिविंग कंपोनेंट्स है, नॉन लिविंग कंपोनेंट्स है, ठीक है, जो एट हमारे इन्वायरमेंट के नॉन लिविंग कंपोनेंट्स और हमारे इन्वायरमेंट के लिविंग कंपोनेंट्स, क्या लिविंग कंपोनेंट्स, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे पर किस तरह से डिपेंड रहते हैं, ये दोनों एक दूसरे से किस तरह पे डिपेंड रहते हैं, किस चीज़ के लिए, लाइफ के लिए, जीवन के लिए, ठीक है, जिंदा रहने के लिए, सिंपल भाषा में बात करें तो। तो जैसे कि एबायोटिक कंपोनेंट हमारा क्या क्या है, एबायोटिक कंपोनेंट में हमारा आएगा जैसे कि सन हो गया, ठीक है, सन हो गया, एयर हो गया, ठीक है। एयर मतलब एटमॉस्फेयर में जो एटमॉस्फेयर, एयर से सीधा मतलब होता है हमारा atmosphere, gases, oxygen, nitrogen, hydrogen जो भी है, ठीक। तो सन, एयर हो गया, उसके साथ साथ उसके अलावा वाटर, ठीक है, माउंटेन्स, तो ये सारी चीज़ें जो नेचर में प्रेजेंट है, ये सारी चीज़ें क्या है, एबायोटिक है। उसके बाद जो है लिविंग कंपोनेंट से हमारा मतलब क्या है, प्लांट्स और एनिमल्स। या तो कोई प्लांट ही होगा, लिविंग तो दो ही चीज़ होगी, या तो कोई प्लांट्स होगा या तो कोई एनिमल होगा। और ये जो प्लांट्स है ना, ये जो प्लांट्स है इसको हम लोग कहते हैं प्रोड्यूसर्स, मूवी वाला प्रोड्यूसर नहीं, ठीक है, इसको हम कहते हैं क्या, प्रोड्यूसर्स, ठीक है, प्रोड्यूसर्स कहते हैं, ठीक। और ये जो एनिमल्स होते हैं, एनिमल्स जो होते हैं ये होते हैं कंज्यूमर्स, ठीक है, अब बोलोगे ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो प्लांट्स है ये प्रोड्यूसर्स क्यों कहलाए, कुछ तो प्रोड्यूस कर रहे होंगे। जैसे हमारे प्रोड्यूसर बॉलीवुड में बॉक्स ऑफिस में मूवीज़ को प्रोड्यूस करते हैं, उसी तरह से ये प्लांट क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, ये प्लांट खाने की चीज़ें प्रोड्यूस कर रहे हैं। ठीक, ये प्लांट खुद ग्रो कर रहे हैं, खुद, खुद ग्रो कर रहे हैं और एडिबल सब्सटेंस को इस धरती पर ला रहे हैं, तो इसीलिए इन्हें प्रोड्यूसर्स कहते हैं। ठीक है, और प्रोड्यूसर्स ये हो गए, और एनिमल जितने हो गए कंज्यूमर, हम हैं, आप हैं, आप कंज्यूमर हो, आप सब्जी नहीं खाते, आप फल नहीं खाते, खाते हो ऑफकोर्स सी बात, सिंपल सी बात, खाते ही होगे, नहीं खाते तो खाना शुरू करो। ठीक है, अच्छी चीज़ें खाओ, हेल्दी डाइट लो, एक्सरसाइज करो। ठीक, तो ये सारी चीज़ें होती है। तो एबायोटिक कंपोनेंट और बायोटिक कंपोनेंट तो आपको समझ आ गया कि ये दोनों है क्या। वन टाइम रिपीट फिर से कि एबायोटिक मतलब जो भी नॉन लिविंग कंपोनेंट जो हमारे लिए ज़रूरी भी है, हमारे लिए सन ज़रूर, हमारे लिए धूप ज़रूरी है, वो हमारे लिए सबसे बड़ा सोर्स होता है। सन जो होता है ये इकोसिस्टम का सबसे मेजर सोर्स होता है। ये क्या होता है? मेजर सोर्स होता है। किस चीज़ का? ENERGY का। किस चीज़ का? ENERGY का। ENERGY के सोर्सेज के बारे में बात हम लोग कर रहे हैं। यहाँ से हमारा जो मेजर टॉपिक ENERGY ही चल रहा होगा। हीट क्योंकि कंप्लीट हो चुका है, हीट वाला पार्ट कंप्लीट हो चुका है। हीट क्या होता है, मेज़र कैसे करते हैं, टेम्परेचर के यूनिट्स और बाकी चीज़ें जो हो है वो सारी कवर्ड हो चुकी है। ठीक है, तो यहाँ पर जो हम मेनली पढ़ने वाले वो ENERGY वाले पार्ट को पढ़ने वाले हैं। ठीक है, एनवायरनमेंट में किस तरह से ENERGY फ्लो कर रहा है वो पूरा टॉपिक। अब देखो इकोसिस्टम तो समझ आ गया कि एबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट का इंटर रिलेशन, जिससे वो क्या रहते हैं इस मतलब इस यूनिवर्स में सस्टेन कर पाते हैं, इस यूनिवर्स में लंबे टाइम तक जीवित रहते हैं। ठीक है, अगर इन सब में से कोई भी चीज़ मिसिंग होगी तो सिंपल सी बात है हमारा पूरा इकोसिस्टम खराब हो जाएगा, हमारा पूरा इकोसिस्टम खराब हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है बात है। इकोसिस्टम होता है क्या ये तो हमें पता चल गया। इनको जानने से पहले हम लोग को जानना पड़ेगा प्रोड्यूसर्स जो हैं, प्रोड्यूसर्स हमारे प्लांट्स कहलाते हैं। अब प्लांट को ENERGY कहाँ से मिली? प्लांट को भी तो कहीं से ENERGY मिला होगा, तभी तो उन्होंने उसने प्रोड्यूस किया, उसने अपने आप को ग्रो किया, सिंपल सी बात है। तो प्लांट्स को आपका ENERGY मिलता है सन से। कहाँ से ENERGY मिलता है? सन। सन जो होता है, सन जो होता है ये मेजर लिख लीजिएगा, ठीक है, आप लोग पॉज करके लिखा करो, ये it is basically the major source of energy in any ecosystem. ठीक है, किसी भी इकोसिस्टम में जो हमारा सन होता है वो मेजर सोर्स ऑफ ENERGY होता है। क्या होता है? मेजर सोर्स ऑफ ENERGY होता है। कौन होता है भाई? सन होता है। ठीक है, सन जो होता है वो मेजर सोर्स ऑफ ENERGY होता है किसी भी इकोसिस्टम के लिए। अब मान लीजिए सन ने हंड्रेड परसेंट रेस को अर्थ की तरफ भेजा, ठीक है, देख लो ध्यान से, मान लो सन ने हंड्रेड परसेंट रेज को अर्थ की तरफ भेजा। ये हमारा मान लो सन है, इधर हमारा अर्थ है, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट सन ने भेजा। ये जो हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट रेज होगा, हंड्रेड परसेंट जो हीट होगी, हंड्रेड परसेंट जो लाइट होगा, लाइट जो है वो सन की तरफ, सॉरी अर्थ की तरफ आ रही है, ठीक है। अभी हंड्रेड परसेंट आती है, उसमें से जो हमारा फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट जो होता है वो एटमोसफेयर एब्जॉर्ब कर लेता है। उसको क्या करता है, एटमोसफेयर उस एनर्जी को fifty to sixty percent it basically absorbed, it is what basically absorbed by atmosphere. Done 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 done, clear. अब बाकी जो चालीस पचास परसेंट होता है उसमें कुछ टेन टू ट्वेंटी परसेंट जो होगा हमारा, ठीक है, ये जो दस बीस परसेंट जो होगा ये हमारा लैंड सरफेस, लैंड ये सरफेस और उसके साथ साथ वाटर पर गिरता है। भूमि पर धूप आती है, ठीक है, भूमि जो ज़मीन है, लैंड है, ठीक है, वहाँ पर भी धूप आएगी, ऑफकोर्स सी बात है, धूप तो हर जगह आती है, तो वहाँ पर भी धूप आएगी, साथ साथ पानी जो जल, जितने भी हमारे वाटर सोर्सेस है, वाटर सोर्सेज का यहाँ से मतलब सीधा क्या है, जो भी हमारा रिवर हो गया, जो भी लेक्स होंगे, ठीक है, लेक्स होंगे, फिर ओशंस होंगे, ठीक है, तो ये सारे लोग क्या कर रहे हैं, इस रेज को, इन रेज को एब्जॉर्ब कर रहे हैं। तो बस देखो फिफ्टी हंड्रेड परसेंट मान लो रेज आई, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट तो ऐसे ही खत्म, बचा पचास प्रतिशत, पचास प्रतिशत में ये आधे ले जाएंगे, ठीक है, और देखिए ये आधे ले जाएंगे, बाकी जगह heat and energy यूज होगी। उसके बाद जो हमारे जो प्लांट्स होते हैं, ठीक है, ये जो हमारा प्लांट होता है ये हमारा टेन परसेंट, टेन नहीं, नॉट एग्जैक्टली टेन, ये एट टू टेन परसेंट मान लीजिए, ये eight to ten percent energy जो है हीट के फॉर्म में एब्जॉर्ब करता है, ठीक है, यानी रेज को एब्जॉर्ब करता है। एनर्जी एब्जॉर्ब करने का मतलब लाइट रेज को एब्जॉर्ब करता है, सन रेज को एब्जॉर्ब करता है। लिख दिया जाए यहाँ पर, सन रेज को क्या कर रहा है, एब्जॉर्ब कर रहा है कौन, प्लांट। आठ से दस परसेंट एब्जॉर्ब करेगा, और ये जो आठ से दस परसेंट इसमें जीरो पॉइंट टू परसेंट ये अपने काम में लगाएगा, ठीक है। यानी कि सिंपल सी बात है, अगर आप अगर कोई खाना बना, आप मतलब मान लो खाना जब बनता है तो क्या जितना खाना बनता है उतना लोग पूरा खा लेते हैं, आप उतना पूरा खा लेते हो? अगर मान लीजिए आपके घर में इतना खाना बना है तो आप कुछ पोर्शन खाते हो ना, सिंपल सी बात है। तो वही काम प्लांट भी कर रहा है, प्लांट ने भी एब्जॉर्ब करा, प्लांट ने भी आठ से दस परसेंट एब्जॉर्ब किया, जीरो पॉइंट टू परसेंट वो यूज़ करेगा किस चीज़ के लिए, फोटोसिंथेसिस के लिए, ठीक है, किस चीज़ के लिए, photosynthesis. Four plant go to picnic, ठीक है, one plant take the photo of other three plant, वो वाला फोटोसिंथेसिस नहीं, ठीक है। Photosynthesis is the process by which a plant make their own food is known as photosynthesis, not one plant go to four plant go to picnic, वो वाला फोटोसिंथेसिस मत समझना। तो प्रोड्यूसर्स क्या होते हैं, सिंपल सी बात है, तो प्रोड्यूसर तो यहाँ से जो ये जीरो पॉइंट टू परसेंट यूज़ करता है ये फोटोसिंथेसिस के लिए यूज़ करता है। अब प्लांट हमारा ग्रो होता है और ये हमारे लिए फूड प्रोड्यूस करता है, फूड प्रोड्यूस करता है। फूड को हम लोग जो भी चीज़ ये फूड प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको हम लोग एज अ ENERGY देखेंगे। सिंपल सी बात है, हम खाएंगे ENERGY मिलेगी, सिंपल सी बात। तो ये जो है ये ग्रो करता है और उसके बाद ये ENERGY देता है। उसके बाद ये क्या देगा, ENERGY देगा। सिंपल सी बात है, क्या देगा भाई, ENERGY, ठीक है। इतनी चीज़ें हैं, ठीक है। प्रोड्यूसर्स क्या होते हैं, क्लियर है। चलिए अब इसके बाद इस प्लांट ने मान लो प्रोड्यूस किया, इस प्लांट ने फूड को क्या किया, प्रोड्यूस किया, ENERGY प्रोड्यूस हुई। अब जब ENERGY प्रोड्यूस होगी तो कोई तो उसे खाएगा, आप तो खाओगे ना, आप सब्जी फल जो भी है वो चीज़ खाओगे। तो आपने मान लो उसको कंज्यूम कर लिया, ठीक है। तो आप जैसे ही कंज्यूम कर लोगे, आपने जैसे ही इस प्लांट को कंज्यूम कर लिया तो आप इसके कंज्यूमर बन गए। तो जो कंज्यूम करता है वो क्या बन जाता है, कंज्यूमर, ठीक है। जैसे कि मान लो एक दुकान नई नई खुली और आप गए वहाँ पर और आपने दुकान से कुछ सामान खरीदा, ठीक है। तो आप पहले फर्स्ट कस्टमर बने, उसी तरह इस प्लांट को खाने वाले आप पहले व्यक्ति बने, तो आप क्या बने, कंज्यूमर बने। तो ये जो फर्स्ट कंज्यूमर होता है ना, ये जो फर्स्ट कंज्यूमर होता है, पहला व्यक्ति, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर्स। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर्स, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर, ठीक है। प्राइमरी कंज्यूमर हो गया। अब प्राइमरी कंज्यूमर को अगर किसी ने कंज्यूम कर लिया, ठीक है, अब प्राइमरी कंज्यूमर को किसी ने दोबारा से कंज्यूम कर लिया, ठीक है, अब इसे ही किसी ने कंज्यूम कर लिया तो वो क्या कहलाएगा, सेकेंडरी, ठीक है, तो वो कहलाएगा सेकेंडरी कंज्यूमर, लिख लीजिएगा। और ये जो सेकेंडरी कंज्यूमर है, इस सेकेंडरी कंज्यूमर को दोबारा से किसी ने, ये पहला, ये दूसरा, ठीक है, और इसको अ-, अगर किसी ने इस सेकेंडरी कंज्यूमर को ही कंज्यूम कर लिया तो उसे हम कहते हैं टर्शियरी कंज्यूमर। उसे हम क्या कहते हैं, टर्शियरी कंज्यूमर, ठीक है। अब बोलोगे ये हो क्या रहा है, तो यही है फूड चेन बेटा, देख लो। यानी सिंपली जो प्रोड्यूसर्स हैं उनको कोई ना कोई कंज्यूम कर रहा होगा, तो यहाँ पे ENERGY का फ्लो होता है। यहाँ पे किस चीज़ का फ्लो है, ENERGY फ्लो है। ENERGY का क्या है, फ्लो है। ENERGY फ्लो फ्रॉम प्रोड्यूसर, ठीक है, प्रोड्यूसर प्रोड्यूस कर रहा है तो इसे हम प्रोड्यूसर कहेंगे। तो प्रोड्यूसर से का फर्स्ट कंज्यूमर, फर्स्ट से सेकंड, सेकंड से थर्ड। फर्स्ट वाले को हम लोग क्या कहते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर, सेकंड वाले को बोलते हैं टर्शियरी कंज्यूमर, और थर्ड वाले को बोलते हैं क्या, tertiary consumer, sorry primary secondary tertiary, ठीक है। क्लियर है? एग्जाम्पल समझते हैं, एक एग्जाम्पल से समझते हैं, सिंपल सी बात है। जैसे कि मान लो ग्रास को, जैसे कि ये मान लो आपका ग्रास है, ग्रास के पास आपको मिलेगा क्या, ग्रास हॉपर, ठीक है।
ग्रास हॉपर को कौन कंज्यूम करता है? आपको पता होगा ग्रास हॉपर को कौन कंज्यूम करता है। अरे यार देखो, और भी एग्जाम्पल, चलिए सिंपल से एग्जाम्पल लेते हैं ग्रास हॉपर का, शायद आप लोग को नहीं पता, ठीक है, एकदम सिंपल से एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो ये एक प्लांट है, इस प्लांट को किसने कंज्यूम किया? मान लो इस प्लांट को एक चिकन ने कंज्यूम किया, एक चिक ने कंज्यूम करा, ठीक है, एक चिक ने कंज्यूम करा, वो बड़ा हो गया और उस चिक को आपने कंज्यूम कर लिया, ह्यूमन बीइंग, उस चिक को आपने human being as a human being consume कर लिया। तो चिक हमारा क्या बना? फर्स्ट, तो ये क्या हो गया? Primary consumer, primary consumer PC से लिख दे रहे हैं। फिर ह्यूमन बीइंग ने कंज्यूम करा तो ये मान लो सेकेंडरी कंज्यूमर। अब आप चलेगा भैया शेर के पास, लायन के पास, लायन ने आपको कंज्यूम कर लिया, लायन ने आपको कंज्यूम कर लिया, ठीक है। तो lion, you are basically consumed by lion, now lion is the tertiary consumer, TC, ठीक है। तो इसी तरह से ENERGY का फ्लो होता है, ठीक। इससे इसको ENERGY मिली, इससे आपको ENERGY मिली, आपसे लायन को ENERGY मिली, तो ENERGY का फ्लो होता रहता है, ठीक है। बट एक बात बताओ, बट सिंपल सी बात है, इसी चीज़ को तो हम लोग क्या कहते थे, इसी चीज़ को हम लोग ने कहा था food chain. Food chain basically flow of energy from one organism to another organism, ठीक है, फ्रॉम प्रोड्यूसर्स टू कंज्यूमर्स, ठीक है। फ्लो ऑफ ENERGY कहाँ से कहाँ तक होगा? प्रोड्यूसर्स टू कंज्यूमर। तो फूड चेन को हम लोग शॉर्ट में लिख सकते हैं। फूड चेन क्या होता है? It is basically flow of energy, ये हमारी होती है flow of energy from producers to consumers, ठीक है। प्रोड्यूसर से कंज्यूमर तक जो ENERGY का फ्लो होता है उसी को हम लोग फूड चेन कहते हैं। क्लियर है बात है? लेकिन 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 अब यहाँ के बाद अब हमारा जो तीसरा टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले तो आपको याद रहा होगा, ENERGY फ्लो को समझना है, ENERGY के फ्लो को समझना है, ठीक है। देखो होता क्या है, ENERGY के फ्लो को समझते हैं। अभी हमने फूड चेन कर लिया है, अभी मान के चलो हमने फूड चेन कर लिया, सिंपल सी बात है। अब हम इसी एग्जाम्पल को लेते हैं, ठीक है। इस वाले पार्ट को देखना, ये अभी हम मैं मिटा रहा हूँ, इस वाले पार्ट को सिंपली देखना। ये मान लो प्रोड्यूसर है, प्लांट है। चलो एक डायग्राम बनाते हैं, मान लेते हैं यहाँ पे सनरेज है, ठीक है। यहाँ पर हमारा सनरेज क्या है, एक प्लांट पर पड़ती है। ग्रीन कलर हमारे पास है क्या? हम्म, एक मिनट, हाँ जी हमारे पास ग्रीन कलर भी है, देख लो। चलो देखो, तो हम लोग अभी ड्राइंग करने वाले हैं बच्चों, अपनी अपने कलर्स लेकर आओ, ठीक है। मैं तुम्हें ड्राइंग कराना सिखाऊंगा। तो यहाँ पर मान लो ये आ, कुछ प्लांट जैसा ही लग रहा है, ठीक है। ड्राइंग अच्छी नहीं है मेरी, ठीक। तो ये कुछ प्लांट जैसा लग रहा है, प्लांट जैसा कुछ तो दिख रहा है भाई, प्लांट जैसा कुछ कुछ दिखता है, कुछ कुछ मेरे को दिख रहा है। ये मान लो प्लांट है। अब इस प्लांट को ENERGY कहाँ से मिली? सन से। अब इस प्लांट को जो ENERGY मिली थी, हमने पढ़ा था कि ये दस परसेंट को क्या कर लेगा, एब्जॉर्ब कर लेगा, ये दस परसेंट को एब्जॉर्ब करता है और ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट, ठीक है, ये मान लेते हैं, और ये ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट को यूज़ करता है किसमें, फोटोसिंथेसिस में, ठीक है, फोटोसिंथेसिस में यूज़ कर रहा होता है। अब इसे जो कंज्यूम करेगा, इसे मान लो कंज्यूमर वन हमारा, इसे किसने कंज्यूम कर लिया, प्राइमरी कंज्यूमर ने, प्राइमरी कंज्यूमर, ठीक, इसे प्राइमरी कंज्यूमर ने कंज्यूम किया। अब जैसे ही इसे प्राइमरी कंज्यूमर कंज्यूम करेगा तो सपोज इसने टेन परसेंट एब्जॉर्ब किया, ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट इसने यूज़ किया फोटोसिंथेसिस, और मान लेते हैं इसने हंड्रेड कैलोरी ऑफ ENERGY बनाया, इसने हंड्रेड कैलोरी ऑफ ENERGY बनाया होगा। अब ये हंड्रेड कैलोरी जाएगा किसमें, प्राइमरी कंज्यूमर के पास। अब ये प्राइमरी कंज्यूमर जो जब ये खाना खाएगा, जब इसे सिंपल खाना नहीं, सिंपल भाषा में बात कर रहे हैं, अभी हम लोग खाना नहीं खाने वाले, ठीक है, तो जब ये इसे कंज्यूम कर रहा होगा तो ये इसको प्रॉपर हंड्रेड का हंड्रेड नहीं मिलने वाला, इसको प्रॉपर हंड्रेड का हंड्रेड नहीं मिलने वाला। बोलोगे क्यों, वो लास्ट में जानोगे थर्मोडायनेमिक वाला लॉ जब पढ़ोगे। तो इसे हंड्रेड का हंड्रेड नहीं मिलने वाला क्योंकि, क्योंकि होगा क्या, जब ये पूरा कंज्यूम कर रहा होगा तो ये इसका, इससे ये जो ENERGY मिल रही है इसका कुछ पार्ट, सपोज कि ये फिफ्टी यूनिट फिफ्टी कैल ये यूज़ कर दे रहा है, एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं, ये एक एग्जाम्पल है, ठीक है, इसे मतलब गट टू गट याद मत रखना, ठीक है, एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि सपोज इसने हंड्रेड कैल ऑफ ENERGY दिया तो ये प्राइमरी कंज्यूमर ने उसे कंज्यूम किया और उसने मान लो फिफ्टी कैल रेस्पिरेशन और बाकी प्रोसेस प्रोसेसेस पे लगा दिया। इसने क्या किया, रेस्पिरेशन पे लगा दिया। अब ये जो रेस्पिरेशन पे लगाएगा, ध्यान से सुनना, अब ये जो रेस्पिरेशन पे लगाएगा, डाइजेस्ट करेगा, उससे जो इसे ENERGY मिलेगी तो वो एकदम एग्जैक्टली सौ की सौ तो मिलने नहीं वाली। तो मान लेते हैं कि इससे जो मिली वो पचास, ठीक है, इससे इसको मिली पचास, ठीक है। अब इस पचास को किसने कंज्यूम किया, सेकेंडरी, सेकेंडरी, देखो वाह मैं कितना इंटेलिजेंट हूँ, सेकेंडरी, ठीक है, तो सेकेंडरी कंज्यूमर यहाँ पर आए। अब ये जो सेकेंडरी कंज्यूमर आएगा इसे साफ करते हैं, ठीक है, इस राइट वाले को साफ करते हैं। अब ये मान लो ये सेकेंडरी कंज्यूमर आया, अब सेकेंडरी कंज्यूमर इसे कंज्यूम करेगा तो यहाँ पर तो पचास है, ठीक है, ये मान लो ये तो पचास है, तो इसे पचास कैल में मान लो कि इसका ट्वेंटी कैल यूज़ हो जाएगा डाइजेशन और बाकी चीज़ों में, डाइजेशन रेस्पिरेशन, ठीक है, ये किस में यूज़ हो जाएगा, डाइजेशन एंड रेस्पिरेशन में यूज़ होगा, ठीक है, रेस्पिरेशन और बाकी चीज़ों में यूज़ होगा। तो अब इसे मिला कितना, थर्टी कैल, ठीक है, इसे कितना मिला, मान लो थर्टी कैल मिला। अब ये जो थर्टी कैल होगा, ठीक है, ये जो तीस होगा, थर्टी कैल होगा, इसे अब मान लेते हैं इसे कंज्यूम कर लिया आपका टर्शियरी कंज्यूमर ने, हाँ सेकेंडरी टर्शियरी कंज्यूमर, ठीक है। अब हमारा आगे यहाँ पे टर्शियरी कंज्यूमर, टर्शियरी कंज्यूमर ने इस तीस कैल को कंज्यूम किया और मान लो इस तीस, ये तीस कैल है, इससे इसका पंद्रह से बीस कैल यूज्ड हो गया किस चीज़ में, किस चीज़ में यूज हो गया, वही रेस्पिरेशन, डाइजेशन, बाकी चीज़ों में। तो रेस्पिरेशन और एब्जॉर्प्शन करने में, रेस्पिरेशन और बाकी जगह पे यूज़ कर लिया और तब जाके इसे इस तीस को, इस तीस के बदले इसे कितना मिला, एट द एंड टेन कैल मिल रहा है, इसे टेन कैल ऑफ ENERGY मिल रही है। अब जितने भी लोग वेजिटेरियन हैं या जितने भी लोग नॉन वेजिटेरियन, मेरे से रिलेट करना है एक बार, ठीक है। मान लो एक प्लांट है, इसे आपने डायरेक्टली खाया, अगर, अगर आप प्राइमरी कंज्यूमर हो, ठीक है, आप अगर प्राइमरी कंज्यूमर हो तो आपको इससे कितनी ENERGY मिली, हंड्रेड कैल। हंड्रेड कैल ये दे रहा था तो आपको फिफ्टी कैल सिक्सटी कैल के अराउंड मिल गए। लेकिन अगर मान लो अगर आप किसी टर्शियरी कंज्यूमर को कंज्यूम करते हो, चिकन को खा जाते हो, ठीक है, नॉनवेज को खाते हो, चिकन खाते हो, मटन खाते हो, तब आपको कितनी मिल रही है, यही फर्क है भाई। तो अब सिंपल सी बात है, ये खाना ज़्यादा हेल्दी है ये खाने से कम, ठीक है। तो ये खाना आपके लिए ज़्यादा बढ़िया है कि आप यहाँ से ENERGY लो, पॉजिटिव ENERGY रहेगी, थॉट सही रहेंगे, गुस्सा कम आएगा, ठीक है, ठीक है, इच्छाओं, हार्मोनल, हार्मोन भी मेंटेन रहेंगे। तो नॉनवेज खाना is not good, but energy के लिए खाओ, कभी कभी खाओ, या तो आप वेजिटेरियन हो तो एकदम मत खाओ, लेकिन जो भी लोग बहुत ज़्यादा खाते हैं तो कृपया इस चार्ट को ज़रूर देखें, जो लोग बहुत ज़्यादा खाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ। <clears throat> अब देखिए अगला टॉपिक, और you can simply say the last topic, ENERGY flow हमने कर लिया, देख लो रिवाइज करा देते क्या क्या हमने करा। सबसे पहले हमने इकोसिस्टम कर लिया, इकोसिस्टम डन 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 डन। उसके बाद नंबर वन हो गया, नंबर टू इकोसिस्टम हो गया, उसके बाद फूड चेन भी कर लिया, फूड चेन कर लिया, ENERGY फ्लो को समझा, ENERGY फ्लो को समझ लिया, ठीक है। ENERGY फ्लो डायग्राम को थोड़ा डिटेल में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। वो लेक्चर थ्री का ही सेकंड पार्ट होगा, ठीक है। Lecture three will be there, but it will be the second part of lecture three, lecture three का ही एक पार्ट होगा, ठीक। तो ENERGY फ्लो को हमने डिस्कस करी, और जो हमारा लास्ट टॉपिक था थर्मोडायनेमिक लॉज, ठीक है, थर्मोडायनेमिक लॉज, इसको हम लोग एकदम सिंपल भाषा में समझेंगे। थर्मोडायनेमिक सोच रहे हो होगा क्या, एक्चुअली में ये चीज़ पढ़ोगे जब आप, जब आप इलेवन में जाओगे, ठीक है, बट यहाँ पर नाइन में क्यों पढ़ाया जा रहा है, सिंपल सी चीज़ है, ज़रूरत है इसलिए पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो थर्मोडायनेमिक लॉज को अभी हम लोग समझते हैं, लिखते हैं अपना हेडिंग, ठीक है, लिखते हैं हम लोग हेडिंग कि कैसे थर्मोडायनेमिक लॉ यहाँ पर रिलेट कर रहा है। देखो एक लॉ तो आपको थर्मोडायनेमिक फर्स्ट लॉ को समझते हैं, दो लॉज इसने समझना है। तो ये हमारा लॉ पहला, ये हमारा लॉ दूसरा। तो पहला लॉ सिंपली ये चीज़ कहता है कि अगर आप ENERGY को फॉर्म वन, ये मान लो ये आपका पहला फॉर्म ऑफ ENERGY है, इसको जब आप दूसरे फॉर्म ऑफ ENERGY में कन्वर्ट करते हो, कर सकते हो, सिंपल ये चीज़ कहता है कि ENERGY को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म, दूसरे फॉर्म से तीसरे फॉर्म, तीसरे फॉर्म से चौथे फॉर्म, चौथे फॉर्म से पांचवें, छठवें, जितना बार करना है कर लो, ठीक है। तो ENERGY को फॉर्म वन से लेकर के ENERGY को फॉर्म टू तक आप ये करते हैं, बदलते हैं, चेंज करते हैं, और इसके ड्यूरिंग आपका ना क्रिएशन होता है ना डिस्ट्रॉय होता है। कोई भी चीज़ ना क्रिएट हो रही होगी ना भी कोई भी चीज़ डिस्ट्रॉय होती है इसके ड्यूरिंग। ये हम कह रहा पहला लॉ ये कहता है थर्मोडायनेमिक का। लेकिन अब देखो, अब अगर आप मान लो ENERGY से वर्क ले रहे हो, ENERGY आपसे आप कोई काम ले रहे हो, तो अगर आपने, एक मिनट, ठीक अब सही है स्पेलिंग। अब देखो ENERGY से अगर मा-, मान लो आप कोई काम ले रहे हो, जैसे कि अगर मान लो आप फैन, आपने इलेक्ट्रिकल ENERGY ली, कुछ इलेक्ट्रिकल ENERGY से मान लो आप उसको उससे फैन चला रहे हो, इलेक्ट्रिकल ENERGY से फैन चला रहे हो, तो वो एक पहला फॉर्म हो गया, दो मतलब ENERGY से आप कोई काम ले रहे हो, काम ले रहे हो क्या, पंखा घूम रहा है, सिंपली फैन वर्क कर रहा है, फैन हमें हवा दे रहा है, ठीक है, ठंडा कर रहा है रूम को, ठीक है, एसी चल रहा है, जो भी चल रहा है। तो ये इलेक्ट्रिकल ENERGY थी और उसने आप, उससे आपने कोई काम ले लिया। तो एक चीज़ हमेशा याद रखना, ये, ये कहता है कि आपका जो हंड्रेड परसेंट, अगर आप यहाँ से हंड्रेड यूनिट्स अगर आप वर्क ENERGY को लेते हो और उससे उसको जब आप वर्क में कन्वर्जन करोगे तो आपको एंड में, आपको एंड में पूरा का पूरा हंड्रेड यूनिट आपको सीधे वर्क में नहीं मिलने वाला। पूरा का पूरा सौ यूनिट, सौ यूनिट्स अगर ENERGY तो सौ यूनिट वर्क में आप उसे कन्वर्ट नहीं कर सकते, ठीक है। आपको कुछ अस्सी यूनिट्स मिल जाएगा, तो बाकी का बीस यूनिट कहाँ गया सर? देखो तो बाकी का जो बीस यूनिट होगा, ठीक है, एग्जाम्पल ले रहे हैं, हो सकता है कि आपको साठ मिले, हो सकता है पचासी मिले, तो बाकी का जो बीस यूनिट होगा, यहाँ पे हमने मान लिया कि आपको अस्सी यूनिट्स वर्क में मिल गया और आपका जो बीस यूनिट जो बचा ये आपका होता है इनसफिशिएंट, ये अनयूजफुल ENERGY होगा, ये अनयूजफुल है, ये हमारे लिए क्या है, अनयूजफुल। आप बोले कि अनयूजफुल कैसे, पंखा चलाते हो, पंखा गर्म तो होता है, तो वो कहाँ से आ रही है ENERGY, वो आसमान से तो टपक नहीं रही है। नहीं तो अगर वो एक्स्ट्रा कुछ आ जाता, अगर यहाँ से सौ का सौ अगर यहाँ हो जाता तो हीट कहाँ से आ रही है, तो कुछ ये तो क्रिएशन हो गया ना, तो क्रिएशन तो हो नहीं सकता फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग। तो यही चीज़ एक्चुअली में हमारे ENERGY फ्लो में भी काम कर रहा है। मैंने बताया था कि जब प्रोड्यूसर्स, क्या बताया था मैंने कि जब प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर से अगर मान लो आप हंड्रेड कैल, अगर प्रोड्यूसर को हंड्रेड कैल मिल रहा है, प्रोड्यूसर के पास हंड्रेड कैल है, तो आपको सिक्सटी कैल तक मिल जाएगा, सिक्सटी सेवेंटी जो मिलना है मिल जाएगा, बट कुछ कुछ बच जाएगा क्योंकि प्रोड्यूसर्स, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें हैं जो है वो आप रेस्पिरेशन और बाकी चीज़ों में यूज़ कर दोगे। आप जब ENERGY कंज्यूम कर रहे हो उसी ड्यूरिंग आपका रेस्पिरेशन, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन जो भी चल रहा है बॉडी में, उसके ड्यूरिंग आप क्या कर लोगे, इसे यूज़ कर लोगे, तो आपको at the end sixty cal of energy ही मिल रहा होगा। तो वही चीज़ तो यहाँ पे भी है। तो हमारा जब ENERGY काम में आएगा तो सिंपली वो क्या कुछ पार्ट जो होगा वो अनयूजफुल होता है, ठीक है, कुछ यूनिट्स ऑफ ENERGY जो होती है वो अनयूजफुल होती है, यही हमारा थर्मोडायनेमिक का सेकंड लॉ कहता है। और पहला लॉ क्या कहता है कि ENERGY का एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में भी आप बदल सकते हो, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर हम लेक्चर को करते हैं एंड, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अगले लेक्चर का एंड वेट करें, ठीक है। और कुछ नहीं करना आपको, अगले लेक्चर का वेट करना है, कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करना है, ठीक है।